अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब लोग? ठीक ठाक होंगे। चलें अब मैं आपको बताता हूँ vscode के अंदर किस तरीके से कोंडा एनवायरनमेंट्स को रन करना होता है फॉर फ्लास्क डेवलपमेंट ऐप, या किसी भी किस्म के एनवायरनमेंट को किस तरीके से रन करना होता है। डायरेक्टली स्क्रीन पे चलते हैं। यहाँ पे देखें आपके पास ये vscode है, मेरे पास भी ये vscode open है। कंट्रोल शिफ्ट एंड पी दबाना है आपने, या आप यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करके यहाँ पे सेटिंग पे आ जाते हैं और यहाँ से आपके पास ऑप्शन ये वाली ओपन हो जाती है। जब आप कंट्रोल शिफ्ट पी दबाते हैं तो आपके पास ये इस तरीके से एम्बेडेड मेन्यू ओपन हो जाता है, which you can also open like a command palette like this. ठीक है, तो यहाँ पे आपने लिखना है जनाबे वाला ओपन वर्क स्पेस सेटिंग, और यहाँ पे जेसॉन की फाइल आपने ओपन कर लेनी है ओपन वर्क स्पेस सेटिंग की। यहाँ पे आपने कुछ इन्फॉर्मेशन ऐड करनी है, जैसे मैंने पहले भी की हुई है। आपने ये वाली कमांड लिखनी है सेकंड एंड थर्ड। तो जो चीज़ आपने चेंज करनी है सिर्फ ये वाला पाथ अपने python एनवायरनमेंट का आपने रखना है जो डिफ़ॉल्ट आपका ओपन होना चाहिए। उसके लिए क्या करना है, आपने अपनी विंडो के अंदर जाना है, सी ड्राइव के अंदर जाना है, यूज़र में जाना है, अपने यूज़र नेम के ऊपर जाना है। मेरे पास जैसे ये यूज़र नेम ओपन है, इसके अंदर जाने के बाद मैं मिनी कोंडा थ्री, अगर आपने मिनी कोंडा इंस्टॉल किया इसके अंदर मैं जाऊंगा और यहाँ पे मैं इन्वायरमेंट्स के अंदर जाऊंगा। जो इन्वायरमेंट मैं चाहता हूँ डिफ़ॉल्ट तौर पे स्टार्ट हो वो है फ्लास्क इन्वायरमेंट, और यहाँ से मैं इस python की फाइल का पाथ कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद इसी फाइल के पाथ को मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा जो मैंने ऑलरेडी किया हुआ है। ठीक है, जैसे आप इस पाथ को यहाँ पे पेस्ट करेंगे और बाकी कमांड की तीन लाइनें एज सच ही लिखेंगे। I will provide this, uh, this code to you guys already inside this, um, repository. मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टर्मिनल एक्टिवेशन डॉट टी एक्स टी। तो इसके अंदर बल्कि इसको डॉट जेसॉन बना के मैं आपको दे देता हूँ ताकि आप इसको यूज़ कर सकें, जेसॉन। ठीक है, यहाँ पे मैंने ये पेस्ट कर दिया। आपने अपना पाथ यहाँ पे लिखना है, ये मेरे वाला नहीं लिखना, right. So just replace your path. Path replace करने के बाद ये फाइल मैं आपको दे दूंगा, और पाथ रिप्लेस करने के बाद आपने इसको यहाँ से करना है क्लोज। क्लोज करने के बाद आपने वापस जाना है टर्मिनल पे। टर्मिनल पे जाने के बाद आपने न्यू टर्मिनल ओपन करना है। जैसे आप न्यू टर्मिनल ओपन करते हैं तो आपके पास ये पावर शेल इस तरीके से ऑन होता है। आपने यहाँ पे क्लिक करना है और कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करना है, और जैसे ही आप कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करेंगे नाउ यू विल सी कि मेरा फ्लास्क का एनवायरनमेंट ऑटोमेटिकली पहले से ओपन पड़ा हुआ है। I can check here environment list, इस तरीके से मैं चेक कर सकता हूँ और मैं अपने एनवायरनमेंट को यहाँ से देख भी सकता हूँ। अब इसके अलावा दूसरा तरीकाकार एक और भी है। वो तरीकाकार क्या है कि आप सिंपली कंट्रोल शिफ्ट पी दबाएं। कंट्रोल शिफ्ट पी दबाने के बाद आप यूज़र सेटिंग की जेसॉन फाइल में जाएं और यहाँ पे आप ऐड कर दें सिंपल सी एक लाइन ऑफ कोड, सेम वही चीज़ जो हमने पहले ऐड की है, but we will do this time in different way. और उसके लिए हम कुछ इस तरीके से, अ, इसको मैं कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। आपने वही काम करना है, सॉरी नॉट दिस वन, कॉपी पेस्ट। सो आप क्या करेंगे, इस दफ़ा आपने सिर्फ ये python डॉट कॉन्डा पाथ वाली फाइल जो है इस तरीके से आपने इसका पाथ जो है यहाँ पे दे देना है, ठीक है। सो ये पाथ देने से भी आपका इन्वायरमेंट एक्टिवेट हो जाएगा। लेकिन जो मैंने पहला तरीका ब-, बताया है मेरे ख्याल से वो कदरे बेहतर है और वो ज़्यादा बेहतर है मेरे ख्याल से as compare to this one. तो हम क्या करते हैं, उसी को ही यूज़ करते हैं यहाँ पे। और लेट्स सी, मेरे पास डिफरेंट किस्म की चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं। मैं यहाँ पे इसको वापस अपनी उसी शेप में ले आऊँ जिस शेप में ये फ़ाइल थी, उस शेप में फ़ाइल आ गई है। जैसे मैंने इस जो जेसॉन की फ़ाइल को बंद किया, नाउ यू कैन सी कि हमारे पास जो टर्मिनल है वो कोंडा इन्वायरमेंट के साथ ओपन होगा अगर हम यहाँ पे पावर शेल की बजाय यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करते हैं। और अब अगला मरहला ये होगा कि हम इस कमांड प्रॉम्प्ट को ऑन डिफ़ॉल्ट किस तरीके से ओपन कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जाता हूँ, डिफ़ॉल्ट पे जाता हूँ और बल्कि सेटिंग में जाते हैं। लेट्स सी, सेटिंग में जाने के बाद हम यहाँ पे टर्मिनल लिखते हैं, ठीक है। टर्मिनल लिखने के बाद लेट्स सी हमारे पास कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं यहाँ पे, किस तरीके से ये था, just skip my mind, terminal, integrated, external, xterm, terminal app, command, CMD, let's see, Google पे सर्च करते हैं, मुझे तो भूल गया। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ how to activate CMD as default terminal in VS Code, code and type selecting terminal. Okay, VS Code में जाना है, सेलेक्टिंग, ये पहले सेटिंग को हम बंद कर लेते हैं। कहता एफ वन दबा के यहाँ पे लिखें सेलेक्ट टर्मिनल, दोबारा से देख लेते हैं हम। Press F1 is Visual Studio Code and typing selecting terminal default, select default profile. Let's see, VS Code में वापस जाते हैं, F1 दबाते हैं, अ, डिफ़ॉल्ट प्रोफाइल, डिफ़ॉल्ट प्रोफाइल के ऊपर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम कमांड प्रॉम्प्ट को क्लिक कर देते हैं।
अब दोबारा से जाते हैं न्यू टर्मिनल पे, तो जनाबे वाला जब भी आप न्यू टर्मिनल ओपन करेंगे तो आपके पास डिफ़ॉल्ट कमांड प्रॉम्प्ट जो है वो ही ओपन होगा, लाइक दिस, ठीक है। So this is how you can activate that. और जानबूझ के ऑनलाइन जाने का मकसद ये था कि आपको पता चले कि गूगल पे हर चीज़ का सोल्यूशन होता है, सिर्फ सिर्फ आपने ढूंढना होता है। अब नेक्स्ट ऐप जो हम बनाएंगे उसके अंदर ये टर्मिनल आप खुद से एक्टिवेट कर सकते हैं। समझ आ गई है तो लाइक कर देना, क्या ख्याल है, शेयर भी कर दें और सब्सक्राइब भी कर दें। प्लेलिस्ट का पूरे के पूरे का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। वेब ऐप डेवलपमेंट बहुत आसान है आपके लिए, सीखते जाएं। See you in the next video.